मानव इतिहास के पन्नों में कई ऐसे लोग आए हैं जिन्होंने वक्त वक्त पर लोगों को अपनी हैवानियत का शिकार बनाया है कुछ ने धर्म के नाम पर लोगों की बली चुड़ाए तो कुछ ने अपने मज़े के लिए लोगों का खून बहाया कुछ ने जमीन के लिए लड़ाई लड़ी तो कुछ ने सोने चांदी किल की आज क्राइम तक पर हम आपको दुनिया के ऐसे कुरूर राजाओं के बारे में बताएंगे जिनोंने अपने कुरूरता से इंसानियत को एक दो बार नहीं बलकि कई कई बार शर्मसार किया है जिसने अपनी तलवार के दमपा पूरे एशिया को जीत लिया था चंगेस खान ने दुनिया के 22 विजदी इलाके पर कबज़ा किया था और आज कई सो साल के बाद भी कुरूर शास्कों में उसका सबसे उपर नामाता है जर्मनी का तानाशाह और 60 लाक यहुदियों और 5 लाक आम नागरिकों की मौत की बज़ब बना एक ऐसा तानाशाह था जिसने गैर यहुदियों के बीच डर का महल बना कर राज किया इतना ही नहीं कहते हैं कि इसकी नीतियों की वज़़ से दुनिया में सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ था बलाद टेपस जिसे दुनिया ट्रैकूला के नाम से भी जानती है ब्लाट टैपर्स को मानव इतिहास में सबसे क्रूर दंड देने वाले के रोप में जाना जाता है कहते हैं कि वो लोगों की आते निकलवा देता था इतना ही नहीं वो अपने महल के पास मैदान में भाले लगी लाशे टंगवा देता था इसके चलते दुश्मन ब्लाद के नाम से खौब खाने लगे जोसिफ स्टालिन जोसिफ स्टालिन को मानव इतिहास के सबसे खतरनाक और क्रूर शासकों में से एक माना जाता है क्योंकि वो दूसरे किसी तनाशा की तुलना में ज़्यादा राजनितिक शक्ति का इस्तमाल करता था कहते हैं कि उसने अपने शासन के दौरान 20 लाग से ज़्यादा लोगों को मौत के गाट उता रहा था एटिला दाखून इतिहास के बुरे शासकों में से एक है कहते हैं कि ये जहां भी हमला करता था वहां किसी भी इंसान को जन्दा नहीं छोड़ता था मैकसिमिलियन रोबेस पेरे एक सनकी और खतरनाक इंसान जो अपनी हैवानियत के लिए जाना जाता था कहते हैं कि ये बिना च्छान बिन किये किसी भी संदिक्द व्यक्ति का सरकार देता था इतना ही नहीं सत्ता हासिल करने के लालच में इसने 50 लाख लोगों के सरकार दिये थे रूस के इवान चार एक ऐसा राजा जिसे सूली पर चढ़ाना पसंद था कहते हैं कि वो हर दिन करीब 500-1000 लोगों को अपने सैनिकों के माध्यम से अपने पास बुलाता था ताकि उन्हें वो यातना दे सके और उन्हें मौत के घाट उतार सके कर दो कर दो